वैसे तो ब्रम्भान की दुनिया चमतकारों से भरी हुई है लेकिन ब्रम्भान के कुछ चमतकार अगर धर्ती पर देखनी को मिले तो धर्ती पर भी स्वर्ग हो सकता है कुछ ऐसा ही चमतकार इस धर्ती के सूरी की वचा से हुआ है जो कभी अस्द नहीं होता जिसकी रोश्नी सूरी की रोश्नी से जरा भी कम नहीं है इस चमकीने धर्ती के सूरी का नाम सूलर एक है इसे डिजाइन किया है हेट्व ब्रिकेट और ब्रक्स्ट्रोम ने इसकी खोज वैग्यानिकों के लिए बहुत बड़ी उपलगती है इसे फिलहाल स्वेजन तो तुरिपोल पर रखा गया है इसके रखे जानी से एक जग है एक टूरिस्ट प्लेस की तरहा बन चुकी है इसके अंदर का तापमान विच्छतर से असी डिगरी के बीच रहता है अंदर एक इन्सूलीटर लगा हुआ है जो तापमान को मेंटीन किये रखता है ये इंसूलेटर स्टेनलिस स्टील का बना हुआ है इस सोलर एकी कोटिंग टाइटेनियम गोल्ड से की गई है अपने पहले प्रोजक्ट के दौरान वैक्यानिक रेक्स बाइगन ने इसका प्रस्पाव सामने रखा था जब इसे धर्ती पर उतारा गया किसी को भी यकीम नहीं हुआ स्टील के आसपास के लाकों में राप में भी खूप दिखती है यही कारण है कि लोग यहां घूमनी और रात बिताने आते हैं इनके तस्वीरे कितनी खूपसूरत हैं कि आखी चका चौन्द हो जाएं इसके अंदर दिल के आकार का एक बड़ा सा स्टूब रखा गया है जो अपने आपको खुद से ही समायोजित कर लेता है अंदर से यह खरीब 16 फीट उंचा है जो स्टून, लखड़ी और तामे से बना हुआ है वैज्यानिकों के अनुसार ये सोलर एक सूरी का ही एक प्रितीक है जो एक प्रेलव की तरह काम करता है जैसे सूरी ओर्जा का सबसे बड़ा स्ट माना जाता है वैसे ही ये सोलर एक सूरी के बाद दुनिया का दूसरा बड़ा स्ट है टीम अंडिलिंग्स